नमस्कार दोस्तों, हम फिर हाजिर हुए हैं आपका खास कार्यक्रम लेकर शख्सियत।
और आज हमारे साथ मौजूद हैं वार्ड नंबर चार के पार्षद मिस्टर वीरेंद्र यादव जी। नमस्कार सर, स्वागत है आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में।
नमस्कार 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 जी।
वीरेंद्र यादव के लिए सही मायने में राजनीति क्या है, कब आना हुआ उनका इस राजनीति में और क्या कोई मेन कारण है इसके पीछे?
राजनीति आ, एक कॉमन टेंडेंसी हो गई है कि भाई राजनीति क्षेत्र जो है वो ठीक नहीं है, ठीक है, लेकिन मैं समझता हूँ कि सोशल सर्विसेज के लिए, सोशल एक्टिविटीज़ के लिए राजनीति से बढ़िया मंच है ही नहीं।
जी।
मैं तो अपने आप को पॉलिटिशियन तो मैं मानता नहीं। आ, मैं प्राइवेट सेक्टर में बहुत वास्ट एक्सपीरियंस है, अट्ठाईस साल जॉब करके आ रहा हूँ नेशनल मल्टीनेशनल कंपनीज में, और अभी तीन चार साल पहले मैंने जॉब छोड़ी है। मेरी सोशल एक्टिविटीज़ पहले से ही एरिया में काफ़ी तेज़ थी, उस वजह से अभी पीछे लगभग दो साल पहले आ, मेरे वार्ड चार की जनता ने आ, बड़ा प्रेम उंडेला और मेरे को जिता दिया। और मैं तो अकेला पार्षद हूँ जो इनेलो की टिकट पे, बीजेपी ने टिकट नहीं दी थी उस समय, इनेलो ने टिकट थमा दी और इनेलो की टिकट पे भी जिता दिया जनता ने।
जी।
मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ
तो सर अभी आप राजनीति में भी हैं और समाज सेवा में भी आप अभी काम कर चुके हैं और साथ साथ कर भी रहे हैं, तो राजनीति और समाज सेवा में काम करने के लिए जैसे कुछ लोग हैं जो कहते हैं कि अगर हम समाज समाज सेवा करते हैं तो हमें राजनीति में आना ज़रूरी होता है, ये इसका कारण क्या है?
जी। हाँ, इसलिए इसका कारण सीधा सीधा ये है कि देखिए, वैसे तो समाज सेवा आप करते रहेंगे, कोई आ, बहुत ज़्यादा कोई बहुत दुनिया भर के समाज सेवी हैं जिनको कोई जानता भी नहीं, लेकिन उनके काम बहुत क्रिएटिव है।
जी।
लेकिन राजनीतिक फ्रंट मिलने से एक चीज़ क्लियर होती है कि पावर्स मिल जाती है, काम करने के लिए आसानी हो जाती है।
तो सर अभी की डेट में वार्ड नंबर चार की क्या मुख्य समस्याएं हैं?
आ, मेरे यहाँ केवल दो तीन मुख्य समस्याएं हैं जो दो हज़ार बीस में चाक आउट होने जा रही है, वो हो जाएगा।
जी।
एक ओल्ड दिल्ली गुड़गांव रोड पे स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज है जो बहुत पुराने टाइम से है, वो आधा कहीं से बंद है, कहीं पे खुला हुआ है, और बारिश के समय में गांव के एक साइड का हिस्सा है, वहाँ से पानी की निकासी में दिक्कत होती है, कई कई घंटे पानी खड़ा हो जाता है, पानी जमा हो जाता है।
जी।
तो मेरी दो हज़ार बीस में उस नाले को रिपेयर कराने की और उसको क्लीन कराने की वो है, वो बिल्कुल टॉप पे है, प्रायोरिटी पे।
तो सर अ, अगर इको ग्रीन की बात करें तो वो भी एक स- समस्या के तौर पे उभर रही है। काफ़ी हम पार्षदों का इंटरव्यूज़ भी ले रहे हैं तो सब इको ग्रीन से नाखुश नज़र आ रहे हैं, तो वार्ड नंबर चार में क्या इको ग्रीन की सेवाएं हैं?
मेरे यहाँ इको ग्रीन की गाड़ियाँ तो हैं, लेकिन जितनी गाड़ियाँ शुरू में इंट्रोड्यूस की थी, पांच गाड़ियाँ इंट्रोड्यूस की थी वार्ड फोर के लिए, और अभी आपको हैरत होगी मुश्किल से दो गाड़ियाँ चली हुई है।
जी।
तो तीन गाड़ियाँ कहाँ हैं? तीन गाड़ियों से कॉमर्शियल काम किया जा रहा है, ठीक है, उद्योग विहार से और इधर उधर से किया जा रहा है काम। तो ये एक इको ग्रीन ठीक तरह से मैनेज नहीं कर पा रही है। और एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि eco green waste to energy plant जो लगाना था बनवाड़ी में, वो लेट होता जा रहा है, बहुत लेट होता जा रहा है।
जी।
ये
तो सर जैसे पंचायत और पार्षदों के लिए है कि कुछ एजुकेशन का क्राइटेरिया है, बट एम एल ए और एम पीज़ के लिए ऐसा कुछ नहीं है, तो आपको क्या लगता है इसके ऊपर?
जी हाँ, ये बिल्कुल ये बड़ा दुखदाई है और आ, सरकार को सोचना चाहिए इसमें। देखिए, बड़े कमाल की बात है, एक सरपंच और मेंबर के लिए तो क्वालिफिकेशन फिक्स की हुई है, ठीक है।
जी।
अभी पीछे मैंने देखा हरियाणा में पंचायत के इलेक्शंस हुए तो मेवात में मेव फैमिलीज जो है वो पढ़ी लिखी बहुएं लेके आ रहे हैं। केवल केवल कारण ये है कि लेडीज रिजर्व्ड है और फिर वो उसको खड़ा करेंगे, ठीक है, वहाँ पे वो पढ़ी लिखी औरतें लेके आ रहे हैं।
जी।
और एक एम एल ए और एम पी के लिए there is no qualification, बड़े कमाल की बात है। मेरा क्लियर मानना है पॉलिटिकल आदमी को, चुने हुए कैंडिडेट को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा लिखा होना चाहिए, अदरवाइज काम करने में दिक्कत होगी। बिल्कुल
तो सर अब सी एस आर के थ्रू अगर हम बात करें तो काफ़ी पार्षद से जो हमने इंटरव्यूज़ लिए उनसे बात हुई तो उन्हें सी एस आर के थ्रू ये काम कराएं, ये काम कराएं।
जी।
तो सी एस आर के थ्रू आप एम सी जो है वो क्यों नहीं सी एस आर के थ्रू काम कराते, क्योंकि सारे वार्ड में सब वार्ड में बराबर तरीके से काम हो।
देखिए, सी एस आर के थ्रू अगर काम की बात करें तो मेरा वार्ड एक्सेप्शनल केस है। मैं दावे से कह सकता हूं कि वार्ड चार में सबसे ज़्यादा सी एस आर एक्टिविटीज़ के थ्रू काम हुए हैं और हो रहे हैं।
जी।
अगर मोटा मोटी दो चार काम अगर मैं बताऊं तो एक तो आर ओ प्लांट लगा है, that plant is funded by Maruti, तीस पैंतीस लाख की प्रोजेक्ट कॉस्ट से है।
जी। जी।
पीने का पानी सात रुपये में पर ट्वेंटी लीटर की बॉटल मिल रही है और सात रुपये में से भी एक रुपया वापस मिल रहा है हमें, वो गौशाला, हमारी गौशाला और हनुमान मंदिर रजिस्टर्ड है, उसको जा रहा है बाकायदा।
जी। जी।
अभी पीछे साढ़े सोलह हज़ार का चेक दिया है उनको।
जी।
और दूसरी बात यह है कि सरकारी स्कूल में पेवर ब्लॉक्स पेवर ब्लॉक्स का काम पूरे ग्राउंड में पेवर ब्लॉक्स, रेत उड़ता था, धूल उड़ती थी, वो हुआ। एक मेरे पीछे I T S E Z है, यहाँ पे कैंडोर एक विदेशी कंपनी है और कैंडोर के थ्रू मैंने सी एस आर के अंडर कंप्यूटर लैब नई कराई है।
जी।
बीस डेल के नए कंप्यूटर्स लगे हैं सरकारी स्कूल में।
और एक सी एस आर एक्टिविटीज़ के थ्रू अभी अगले दस दिनों में कंस्ट्रक्शन शुरू होने की बात हो रही है। मारुति बोल रही है, मारुति बनाने जा रही है।
जी।
मेरे बराबर में ही प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, जच्चा बच्चा केंद्र है, वहाँ पे बिल्डिंग पुरानी हो गई है और बिल्डिंग भी छोटी है, तो उसकी प्रोजेक्ट कॉस्ट टोटल सत्तर लाख रुपए बताई गई है मारुति उद्योग ने, तो वो अभी जल्दी शुरू होने वाला है।
जी।
तो ये सर सी एस आर के थ्रू जो आप काम करा रहे हैं, तो ये कैसे, इसके प्रोसीजर क्या होता है कि आप जो सी एस आर के थ्रू उनके कंपनीज में जाते हैं, कैसे
नहीं, वो मेरे पर्सनल एफर्ट्स है। मैं प्राइवेट सेक्टर में मेरा बहुत एक्सपीरियंस रहा है, मुझे मालूम है कैसे सी एस आर डिवीज़न को नो करना होता है। मैंने मारुति को भी खुद ही नो किया, होंडा मोटरसाइकिल कंपनी को, even P S D chamber of commerce and industry का एक P S D rural development foundation है, उसके टच में भी हूँ। उसके थ्रू एक कादिमी टूल्स है उद्योग विहार में, उसके थ्रू दो शौचालय, एक मेल फीमेल शौचालय बनाए हैं बॉर्डर पे, वो भी सी एस आर एक्टिविटीज़ के थ्रू हैं।
तो सर आप कुछ टिप्स देना चाहेंगे पार्षदों को या किसी को कि वो कैसे कनेक्ट हों,
हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल
कैसे?
कैसे वो टाई अप करें उनके साथ?
बिल्कुल बिल्कुल। मैं चाहता हूं कि इस पे नगर निगम ध्यान दे, कमिश्नर साहब इसको टॉप प्रायोरिटी पे ले। प्राइवेट सेक्टर में बड़ी बड़ी कंपनीज है जिनका सी एस आर का फंड्स जो है बहुत करोड़ों रुपए में है।
जी।
अगर अकेले मारुति उद्योग की बात करें तो मारुति उद्योग का नेट प्रॉफिट मेरे ख्याल से साढ़े सात हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का है एनुअल, तो उसका सी एस आर का कितना अमाउंट बनता है, एरिया को चमका के डाल दे।
जी।
तो ये चीज़ें ऐसा है कि अभी हमारे नए कमिश्नर साहब आए हैं विनय प्रताप सिंह जी, और बहुत बढ़िया कमिश्नर है, बहुत एक्टिव हैं और आते ही कुछ काम दिखाई दे रहे हैं और ये बातें उठाई जा रही है। अगली मीटिंग में भी उठेगी ये बात कि सी एस आर के थ्रू बड़ी बड़ी कंपनीज की सी एस आर डिवीजन को बुलाया जाए, उनके साथ मीटिंग ली जाए और प्रोपोर्शनेटली, अभी तो जैसे सपोज मेरे वार्ड में सी एस आर के ज़्यादा काम चल रहे हैं, ओके, आ, कुछ कह सकते हैं कि भाई मेरे यहाँ इंडस्ट्रियल एरिया है या नज़दीक इंडस्ट्रीज़ है, ठीक है, लेकिन जिस वार्ड के आसपास कोई इंडस्ट्रीज़ नहीं है तो वो क्या करेगा।
जी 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 जी।
तो उसमें प्रोपोर्शनेट बेस पे आ, सभी कंपनीज से सी एस आर के एग्रीमेंट साइन करा ले कि कौन क्या क्या करेगा और वो सभी वार्डों में जहाँ जहाँ जिस चीज़ की ज़रूरत है वो वहाँ पे करे, तो एक बहुत बढ़िया काम हो सकता है।
तो सर दो हज़ार बीस का क्या एजेंडा रहेगा आपका अपने वार्ड के लिए?
एक जाटव चौपाल का मुख्य विषय था, वो अभी पिछले दो हज़ार उन्नीस में ही सैंक्शन हो गया है, टेंडर जा चुका, कंस्ट्रक्शन स्टार्ट है, अगले छः आठ महीने में कंप्लीट हो जाएगा।
जी। जी।
वो एक करोड़ छब्बीस लाख की बनने जा रही है जाटव चौपाल, पिछले तीस चालीस सालों से नहीं बनी थी।
जी।
और बाकी अभी मुझे अभी मारुति के थ्रू ही, सी एस आर के थ्रू कुछ गलियां मारुति ने बना दी थी पेवर ब्लॉक्स की, और बाकी कुछ गलियां और बनाने जा रही है मारुति उद्योग। और जहां तक एक तो मेन स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज है वो मुख्य है मेरे लिए।
एक और काम था वो स्टार्ट हो गया, G M D A six lane का बनाती आ रही है रोड शंकर चौक से हनुमान मंदिर तक, उसमें दोनों साइड में स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज है, उससे भी हेल्प मिलेगी, बारिश का पानी फिर इधर चला जाएगा, गांव में ना घुसेगा।
जी जी।
जी, तो सर समाज सेवा की हम बात करें तो समाज सेवा में आपका ध्यान कैसे इस ओर हुआ? कौन आपके रोल मॉडल है कि जिनको देख के आपने सोचा कि आपको लगा कि मुझे भी समाज सेवा करनी चाहिए?
नहीं, पहले मैं सर्विस में था प्राइवेट सेक्टर में, तो मेरे को जो समय मिलता था उस समय मेरी सोशल एक्टिविटीज़ ही चलती रहती थी, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड, पुलिस महकमे से, बस। बाकी आर टी आई एक्टिविस्ट हूँ, कुछ आर टी आई डाली, कुछ इन्फॉर्मेशंस निकलवाई थी।
तो सर वीरेंद्र यादव की उनकी जो सर्विस का पीरियड रहा हो या एज ए पार्षद रहा हो या सोशल वर्क, क्या मेन अचीवमेंट्स रही हैं आपकी?
जी जी। मेन अचीवमेंट्स अभी मेरे वार्ड में, वार्ड चार में तीन ओपन जिम लग चुके हैं।
जी।
बाकी जो पार्क्स है उसमें काम जल्दी शुरू होने वाला है।
जी।
फैंसी लाइट्स का कुछ पार्क में हो गया, कुछ में पेंडिंग है अभी।
जी।
और <clears throat> बाकी सी एस आर के थ्रू जो काम हुए वो सेटिस्फैक्ट्री है। सी एस आर के थ्रू ज़्यादा चोरी की वो नहीं रहती गुंजाइश, एक सबसे बड़ी बात ये है।
जी जी। जी।
उनकी अपनी डिवीज़न है, अपने ठेकेदार हैं, ना कोई किसी पार्षद को कमीशन मिलता है, ठीक है, उससे मैं सेटिस्फाइड हूँ सी एस आर एक्टिविटीज़ के थ्रू।
तो सर अभी आपने बताया कि आप आर टी आई एक्टिविस्ट भी हैं, तो आर टी आई एक्टिविस्ट को हम देखा जाए तो लोग जो कहते हैं कि वो एक ब्लैकमेलर के तौर पे उभरने लगे हैं, तो उस पर आप क्या कहेंगे?
जी हाँ, कुछ लोगों ने धंधा बना लिया है, आप ठीक कह रहे हैं, क्योंकि आ, किसी को ब्लैकमेल करेंगे तो वो तो है, कुछ का निकल के आया, लेकिन there are lot of good R T I activist, ऐसा कुछ नहीं है। हमारे गुड़गांव गांव से हैं कटारिया जी हैं और एक बादशाहपुर से हैं, कई आर टी आई एक्टिविस्ट है गुड़गांव में जो अच्छा काम कर रहे हैं, धींगड़ा जी हैं, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। और ये एक आ, बहुत अच्छा हथियार है आम पब्लिक के लिए।
जी।
एक आर टी आई के थ्रू मैंने कुछ डिटेल्स निकलवाई थी। मेरे यहाँ बॉर्डर पे श्यामलात देह लैंड है, सरप्लस लैंड बोलते हैं, कॉमन लैंड, ठीक है।
जी।
जिस समय पंचायत थी उस समय उन्नीस सौ छियानवे में वो ज़मीन कौड़ियों के दाम बेच दी गई। आप लोगों को हैरत होगी अगर मैं बताऊंगा उसका रेट, छियानवे में ten thousand rupees per acre, can you believe it? दस हजार रुपये एकड़ वो ज़मीन हरियाणा टूरिज्म को दे दी गई और उस समय की पंचायत उसमें इन्वॉल्व थी बिल्कुल। और उसके बाद क्या हुआ कि हमें गांव को पता चला निन्यानवे में, मैंने पंचायत कराई, उसके बाद हम आ, हाई कोर्ट में गए, हमने अंडर आर्टिकल दो सौ छब्बीस वहाँ पे केस फाइल किया, उसमें हमें दो हज़ार दो में स्टे मिल गई और अभी तक उस लैंड पे स्टे चल रही है, केस अभी भी चल रहा है पिछले बीस साल से।
लेकिन उस समय छियानवे में उस एरिए का एक्विजिशन रेट, एक्वायरमेंट का रेट तेरह लाख अस्सी पिचासी हज़ार रुपये एकड़ था और केवल दस हज़ार रुपये एकड़ at a very meagre amount वो इधर उधर खुर्द बुर्द कर दी वो ज़मीन। तो इस टाइप के जो कांड होते हैं उसमें काफ़ी चीज़ें आर टी आई के थ्रू निकालनी पड़ती है, वो मैंने निकलवाई थी, वो चल रहा है केस, देखते हैं क्या होता है।
सर, आज की डेट में आर डब्ल्यू और पार्षदों के बीच में <laughs> पहले ही मीन्स
मेरी कोई लड़ाई नहीं,
इसका कारण क्या
मैं
उनका बन क्यों नहीं बन रही उनकी आपस
मानते हैं सर, कारण क्या है, क्यों नहीं इनके
मेरे
में?
आपस में बन रही?
मेरे वार्ड में, वार्ड चार में मैं सभी आर डब्ल्यू एस से बिल्कुल टच में हूँ, उनके व्हाट्सएप ग्रुप पे हूँ सभी के, और बल्कि मेरे वार्ड में तो सेक्टर बाईस बी की आर डब्ल्यू ए को बेस्ट पार्क मेंटेन करने का अवार्ड भी मिला है। हमारे भीम सिंह यादव जी हैं, आर डब्ल्यू ए प्रेसिडेंट है, अच्छा काम कर रहे हैं, बाकी लोग भी अच्छा काम कर रहे हैं। सेक्टर इक्कीस ई पॉकेट में आ, सरदार साहब है चिरंजीव सिंह जी, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। बार बार लोग कह रहे हैं कि अनअपोज बनाओ इसको, अभी उनका कार्यकाल ख़त्म होने जा रहा तो फिर दोबारा उन्हीं को बोला जा रहा है कि भाई आप अच्छा काम कर रहे हैं, ठीक है। और दूसरा ठीक है, हाँ मेन जो सेक्टर इक्कीस है उसमें कुछ ड्रॉबैक्स हैं, उसमें काम कम हुए हैं, उसका आ, मुझे दुख है और मैं लगा हुआ हूँ।
जी जी
अभी आ, सर्वे करा दिए हैं सभी पार्क्स के, लेकिन कई तरह की दिक्कतें हैं। आर डब्ल्यू एस को भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है क्योंकि कई कई महीने की पेंडिंग पेमेंट चलती रहती है, बहुत पेंडिंग है पेमेंट, पिछले छः महीने से पेमेंट नहीं हुई, तो कैसे काम करेगा कोई? आर डब्ल्यू ए प्रेसिडेंट अपने घर से पैसे देने लग रहे हैं, तो ऐसा नहीं।
जी
और फिर ये झगड़े कुछ अलग टाइप के हैं, जहाँ पे बड़े पार्क्स हैं, जहाँ पे ज़्यादा पैसा जा रहा है आर डब्ल्यू एस को, वहाँ पे लड़ाई है, ठीक है। बाकी ठीक है, आर डब्ल्यू ए के साथ आप अच्छे टर्म्स रखें ना, कोई बात है तो उनके साथ मिलजुल के आर डब्ल्यू ए के साथ बीच बीच में महीने दो महीने में मीटिंग करते रहे, तो मैं नहीं समझता कि, मैं हमेशा पावर शेयरिंग में बिलीव करता हूँ, पावर डिस्ट्रीब्यूशन में। तो अब एक काउंसलर ऑफिस में बैठ के काम करेगा या वो पूरे दिन वार्ड में ही चक्कर काटता रहेगा, तो कैसे काम होंगे फिर फिर तो नहीं हो पाएंगे ना काम, ये है। और एक मैंने अच्छा काम किया है कि authorised C S C customer service centre शुरू में ही इलेक्शन जीतते ही मैं लेके आया, और उसके लिए एक गवर्नमेंट रिक्वायरमेंट जो है वो मैंडेटरी है, वो ये है कि सरकारी ज़मीन चाहिए, उसके लिए सरकारी ऑफिस चाहिए। तो जब ए डी सी साहब के साथ मेरी मीटिंग हुई तो उन्होंने कहा भाई इसके लिए सरकारी ऑफिस चाहिए। अब मुझे समझ नहीं आया सरकारी ऑफिस कहाँ दिया जाए। फिर मुझे ध्यान आया कि मेरा काउंसलर ऑफिस है, ठीक है, there are three big rooms, I don't require three rooms. मैंने एक रूम लिख के दे दिया कि उसमें सी एस सी खुलेगी, तो तब से चल रहा है बढ़िया। उद्योग विहार की वजह से बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है लोगों को, खासतौर पे जो कामगार है उनको, क्योंकि उन्होंने जो जब ड्यूटी ज्वाइन की उस समय पी एफ डिपार्टमेंट में जो डिटेल्स दी उसमें और आज उसके पास जो आधार कार्ड है उसमें there is some slight difference.
जी
Whether it is in date of birth और एड्रेस, रेजिडेंशियल एड्रेस और इन नेम, तो वो उसका कष्ट कमाई का पैसा पी एफ का फंस जाता है, वो निकल नहीं पाता।
जी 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 जी।
तो उसके लिए मैं बहुत प्रयास कर रहा हूँ और लोग बहुत ज़्यादा आते हैं।
तो सर प्रोग्राम के अंत में दो हज़ार बीस की जो है शुरुआत भी हो चुकी है और एक महीना निकल भी चुका है, फैब भी शुरू हो चुकी है, तो आप हमारे यूवर्स को क्या कहना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे?
जी हाँ जी, देखिए एम सी जी भी लगा हुआ है। हाँ, एक चीज़ ज़रूर है कि शुरुआती दौर में ही एम सी जी ने पाँच सौ करोड़ रुपए जी एम डी ए को दिए हैं, लेकिन जी एम डी ए की तरफ से थोड़ा सा ढीला है काम। अभी चेंज हुई है ब्यूरोक्रेसी, तो अभी देखते हैं, अभी उम्मीद है कि जी एम डी ए कुछ ज़्यादा, देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स जो है वो सारे जी एम डी ए के अंडर है, उसको करने चाहिए। अभी जी एम डी ए के अंडर काफ़ी रोड्स हैं जिनमें जिनका काम नहीं हुआ है या टूटे हुए हैं रोड, उसके लिए हमने एम सी जी को बोला है कि भाई अगर जी एम डी ए करती है तो ठीक है, अदरवाइज उनको वापस लिया जाए और M C G will look after. बाकी मेरे वार्ड में सेक्टर में सभी रोड्स का पैच वर्क का काम, गड्ढे भरने का, पेवर ब्लॉक्स का साइडों में, वो सब काम चल रहा है। और बस एक ही दिक्कत है मुझे एम सी जी से, जो बार बार मैं मुद्दा उठाता भी रहता हूँ। मेरा स्पष्ट मानना है कि सीवरेज कंडीशन जो है उससे ज़्यादा बदहाल है गुड़गांवा, और उसका कारण ये है कि एम सी जी को बार बार बोलने के बावजूद सफिशिएंट मशीनरी नहीं खरीदी जा रही, ठेकेदार के थ्रू ही काम हो रही है। से for example super sucker machine की अगर बात करें हम, तो वो ठेकेदारों से किराए पे ली जा रही है और उसका बहुत हेफ्टी किराया है पर डे का। हालांकि मशीन महंगी है, एक करोड़ रुपए की कम से कम है वो, तो वो दो चार मशीनें खरीदे, एटलीस्ट हर जोन में तो एक मशीन होनी चाहिए। अब सुपर सकर मशीन आज अगर मांगी जाती है तो वो तीन दिन बाद जाके आप उम्मीद करें कि तीन दिन बाद मिलती है। मेरी लड़ाई ये है एम सी जी के साथ कि जो बजट में फंड्स एलोकेट किए जाते हैं वाटर एंड सीवरेज के लिए, वो पूरे के पूरे खर्च होने चाहिए, लेकिन उसका चालीस परसेंट भी खर्च नहीं होता। ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। अगर वो पैसा पूरा खर्च हो तो ये कंडीशन ना रहे। अभी तीन तारीख की मीटिंग है हाउस की, तो उसमें एजेंडा पॉइंट्स में भी डला हुआ है कि कुछ रोबोट मशीनें कुछ खरीदने की बारी खरीदने की बात है, तो एम सी जी कुछ खरीदे, ठीक है। गटर में घुस के ऐसा है कि ह्यूमन बीइंग को नहीं करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा मशीनरी काम करे। ये
बहुत बहुत धन्यवाद सर viral sach से बात करने के लिए।
नहीं, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir.
अब मैं वैसे भी मैं अपने आप को पॉलिटिशियन नहीं मानता, मैं डैम सोशल एक्टिविस्ट हूँ और मैं हर रोज़ इवन संडे को भी दो घंटे ऑफिस में बैठ के काम करता हूँ, बाकी Monday to Saturday daily office में बैठ के काम करता हूँ।
Thank you sir.
Thank you, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे हमारे बीच वीरेंद्र यादव जी, जिनसे हमने सुना कि उनके वार्ड की क्या समस्याएं हैं, एम सी जी से उनके क्या शिकायतें हैं और कैसे वो उसका निवारण भी कर सकते हैं।
तो इसी तरह तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Viral Sach. मिलेंगे अगले प्रोग्राम में एक नई शख्सियत के साथ। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।
जय भारत, नमस्कार।
नमस्कार।